Hi viewers, welcome back to my channel. Friends, ये देखिए आज हम सीखेंगे बहुत ही सुंदर सा केबल knitting पैटर्न। इस design को आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। लेडीज़ cardigan में, लेडीज़ jacket में, जेंट्स हाफ सेट फुल सेट में, बच्चों के सेट में, कैप में अप्लाई कर सकते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से ये इस तरह से दिखता है और बैक साइड से इस तरह से दिखता है। तो इसको बनाने के लिए जो स्टिचेज चाहिए होंगे वो बारह के मल्टीपल से होंगे, प्लस सात फंदे एक्स्ट्रा होंगे। और ये जो design है टोटल एट रॉ का design है। तो चलिए फ्रेंड बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने इकतीस फंदे लिए हैं, चौबीस फंदे बारह के मल्टीपल से लिए हैं, पांच फंदे साइड में design को इक्वल करने के लिए, दो फंदे स्टिच किए और बेस देने के लिए दो रो उल्टे फंदों के साथ निकाल ली है। तो चलिए बनाते हैं। फर्स्ट और राइट साइड स्टिच स्लिप करेंगे, धागा आगे करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, उल्टा बुनते हुए दो फंदे उल्टे, एक, दो, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने पांच फंदे उल्टे बनाए, दो, चार, पाँच, जाई डाली, दो फंदे उल्टे, तीन फंदों का एक फंदा, दो फंदे उल्टे, जाई डाली। ये हमारा बारह फंदों का पैटर्न है। दो, चार, छः, आठ, दस, बारह। फिर से इस पैटर्न को रिपीट करेंगे। तो फिर से देखिए पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, उल्टा बुनते हुए दो फंदे उल्टे, एक, दो, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे। तो यहाँ तक हमने दो पैटर्न कंप्लीट किए हैं। लास्ट में छः फंदे हैं, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, स्टिच सीधा बुन लेंगे। फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई है, सेकंड रो है और उल्टी साइड है। इस रो में सभी फंदे उल्टे उल्टे बुनकर कंप्लीट करेंगे। सेकंड रो और सभी रॉन्ग साइड रो सेम ही बनाएंगे उल्टे उल्टे फंदों के साथ।
एस स्टिच सीधा बुन लेंगे। थर्ड रॉ राइट साइड, तीसरी रॉ सीधी साइड, एस टी स्लिप करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, उल्टा बुनते हुए एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा सीधा। तो यहाँ पर हमने पांच फंदे उल्टे बनाए, दो, चार, पाँच, एक फंदा सीधा, जाई डाली, एक फंदा उल्टा, तीन फंदों का एक फंदा, एक फंदा उल्टा, जाई डाली, एक फंदा सीधा। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे तो धागा आगे करेंगे, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक फंदा सीधा, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, एक फंदा उल्टा, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, उल्टा बुनते हुए एक फंदा उल्टा, जाई डालेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, एक फंदा सीधा। लास्ट में छः फंदे हैं, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ऐसे सीधा बना लेंगे। थर्ड रॉ कंप्लीट हो गई है। फोर्थ रॉ रॉन्ग साइड उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। Row five right side as slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, धागा पीछे, दो फंदे सीधे, एक, दो, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, उल्टा बुनते हुए जाई डालेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। तो यहाँ पर हमने पांच फंदे उल्टे बनाए, दो, चार, पाँच, दो फंदे सीधे, जाई डाली, तीन फंदों का एक फंदा, जाई डाली, दो फंदे सीधे। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे, धागा आगे करेंगे, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, दो फंदे सीधे, एक, दो, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे, उल्टा बुनते हुए जाई डालेंगे, धागा पीछे लेकर जाएंगे, दो फंदे सीधे, एक, दो। लास्ट में छः फंदे हैं, पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एस टी सीधा बुन लेंगे। पांचवी रो कंप्लीट हो गई है। छठी रो रॉन्ग साइड उल्टे फंदों के साथ बुनकर कंप्लीट करेंगे। सातवीं row right side S T slip करेंगे। रिपीट पैटर्न स्टार्ट करें। पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, सात फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। तो यहाँ पर हमने पांच फंदे उल्टे बनाए, दो, चार, पाँच, सात फंदे से दो, चार, छः, सात। फिर से पैटर्न रिपीट करेंगे। पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, सात फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात। लास्ट में पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एस टी सीधा बना लेंगे। सातवीं रो कंप्लीट हो गई है। आठवीं रॉन्ग साइड उल्टे फंदों के साथ बुनेंगे। आठ रो कंप्लीट हो गई है और हमारा पैटर्न भी कंप्लीट हो गया है। फिर से हम इसे फर्स्ट रो से स्टार्ट करेंगे। तो देखिए first row right side S T slip करेंगे, रिपीट पैटर्न स्टार्ट करेंगे। पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए, दो फंदे उल्टे, एक, दो, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, फिर से पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, दो फंदे उल्टे, एक, दो, तीन फंदों का एक फंदा बनाएंगे उल्टा बुनते हुए, दो फंदे उल्टे, एक, दो, जाई डालेंगे, धागा आगे लाएंगे, लास्ट में पांच फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, एस टी सीधा बना लेंगे। ये देखिए फिर से हमारा पैटर्न फर्स्ट रो से स्टार्ट हो गया है। ऐसे ही बार बार इसकी वन टू एट रो रिपीट करते जाएंगे और ये पैटर्न बनकर ये देखिए इस तरह से दिखने लगेगा। इसे आप किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं। तो फ्रेंड आप भी इसे बनाइए और अपने एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं ऐसी ही और नई नई वीडियो के साथ। Till then bye bye friend.